Praise the Lord. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए। एक और दिन परमेश्वर ने हम सबके जीवन में जोड़ दिया। हम परमेश्वर को कोटि कोटि धन्यवाद दें। एक नया संदेश लेकर मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपके सम्मुख उपस्थित हूँ। आज का संदेश बहुत विशेष है, क्योंकि आज हम इस परिस्थिति में हैं कि हम जब ढूंढते हैं चारों तरफ तो हमारा कोई भी हमदर्द हमें नहीं मिलता। कोई भी हमारा हमसाया, हमारे दुख दर्दों में साथ देने वाला साथी, दोस्त, रिश्तेदार कोई भी हमें नज़र नहीं आता। हम अंधकार में रहते हैं, हम परेशान रहते हैं, चिंताओं में रहते हैं, लेकिन कोई भी सहायक हमको नहीं मिलता। ऐसी परिस्थिति में हम क्या करें? ऐसी परिस्थिति में बाइबल हमें क्या बताती है, आज इस बात को हम जानेंगे। तो बने रहिएगा मेरे साथ और पूरा संदेश सुनिए और इसे शेयर भी कीजिएगा। True Pearls में आज का सवाल है कि यीशु कब हमारे लिए मरा था? हम कैसी परिस्थिति में थे जब यीशु हमारे लिए मरा? अगर जानते हैं तो उसे कमेंट्स में लिख दीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए, जिद है सच को फैलाने की। तो आइए एक छोटी सी प्रार्थना करके आज के वचन को शुरू करेंगे। प्रभु जी, हम धन्यवाद देते हैं आज का दिन दिखाने के लिए। मैं विनती करता हूँ प्रभु जी, आज के वचन को शेयर करने में मेरी मदद सहायता कर। मेरे होठों को, मेरे दिलो दिमाग को छूकर ब्लेस कर। मेरी आत्मा और मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे, ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग, बीमारी, चिंता, परेशानियां, दुख, तकलीफें, क्लेश, लड़ाई झगड़े, तफरके, मनमुटाव प्रभु जी, तलाक, बांझपन, नशा, कर्जे और प्रभु जी बेरोजगारी, बीमारियां हर एक के घर से दूर कर दे। अपने बच्चों को प्रभु जी भला चंगा रख, खुशहाली दे, ताकि प्रभु जी तेरे बच्चे तेरी महिमा कर सकें। धन्यवाद देता हूँ प्रभु, तूने मेरी प्रार्थना को सुन लिया। प्रभु यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। तो आइए आज के संदेश को हम शुरू करेंगे जल्दी से। और सबसे पहले मैं आपको एक छोटा सा किस्सा सुनाना चाहता हूँ कि एक छोटा सा जादूगर था जो नया नया था। वो एक जगह जादू दिखा रहा था। तो क्या हुआ, लोग देख रहे थे और ताली भी बजा रहे थे, लेकिन उनको समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन फिर भी उसकी हौसला अफजाई के लिए वो ताली बजा ही रहे थे। तो इतने में एक बहुत बड़ा जादूगर, नामी गिरामी जादूगर वहाँ पर आकर बैठ गया, जो अलग बैठा था, कोई उसे पहचान नहीं रहा था कि कौन है। और उसने जब प्रोग्राम ख़त्म हो गया तो उसने कहा मैं भी कुछ दिखाना चाहता हूँ। तो जब उसने दिखाया तो सब लोगों ने बड़े जोश और खरोश से उसके लिए तालियां बजाई और उसको सराहा कि कितना अच्छा जादू इन्होंने दिखाया है। यीशु मसीह हमारे जीवन में आए, हमें हमने उनको नहीं पहचाना, लेकिन प्रभु यीशु मसीह को एक काम करके दिखाना पड़ा जिससे कि हम उसे पहचानें। जैसे जादूगर को कोई भी नहीं पहचान रहा था, पूरी महफिल में वो बैठा बहुत देर से, लेकिन क्या होता है जब वो अपना जादू दिखाता है तब लोग उसे पहचानते कि ये तो वही जादूगर है।
जो नामी गिरामी है। तो ऐसे ही प्रभु यीशु मसीह ने क्या किया, अपने आप को प्रकट करने के लिए सबसे पहला आश्चर्यक्रम गलील के काना में किया। तो यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह ने क्या किया था, यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह ने पानी को दाखरस बनाकर अपना पहला मौजा या अपना पहला आश्चर्यक्रम दिखाया ताकि लोग जाने कि ये प्रभु यीशु मसीह है। और हम ग्यारह पद में इसमें पढ़ते हैं, यूहन्ना दो अध्याय और उसके ग्यारह पद में यहाँ लिखा, यीशु ने गलील के काना में अपना यह पहला चिन्ह दिखाकर अपनी महिमा प्रकट की और उसके चेलों ने उस पर विश्वास किया। चेलों ने विश्वास किया, लोगों ने विश्वास किया और लोग तब से यीशु मसीह के पीछे चलने लगे, क्योंकि वो जानते थे कि यही है आश्चर्य करने वाला। वो जान गए थे, पहचान गए थे अच्छी तरह से, क्योंकि यीशु मसीह ने उस काम को करके दिखाया। आज हम भी जानते हैं अच्छी तरह से यीशु मसीह कौन है, क्योंकि हमारे पास बाइबल है, वो हमें बताती है कि यीशु मसीह क्या नहीं कर सकता, वो मुर्दों को भी जिंदा कर सकता है। तो हमारा विश्वास भरोसा प्रभु के ऊपर होना चाहिए, क्योंकि वो हर समय हमारा हमदर्द बनके, हमारा साथी, हमारा दोस्त, हमारा हमसाया बनकर हमारे साथ खड़ा रहता है। जो बाइबल में जो सेलिब्रिटीज़ हैं वो अच्छी तरह से यीशु मसीह को जानने लगी थी। अय्यूब क्या कहते हैं इस बारे में, आइए देखेंगे। अय्यूब ने परमेश्वर के विषय में क्या कहा है। जब हम अय्यूब की पुस्तक उसका बयालीस अध्याय और उसका दूसरा पद पढ़ते हैं तो देखिए क्या लिखा है। यहाँ पर लिखा है कि मैं जानता हूँ कि तू सब कुछ कर सकता है। देखिए, जानना बहुत ज़रूरी है कि परमेश्वर क्या नहीं कर सकता। अय्यूब जानता अच्छी तरह से, बहुत बड़ा विश्वासी है और ये संकट में है, अभी परेशानी में है, तो वो कहता है कि मैं जानता हूँ कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरी युक्तियों में से कोई रुक नहीं सकती। परमेश्वर से बातचीत करते हुए अय्यूब बता रहा है कि मैं जानता हूँ कि तू सब कुछ कर सकता है। अपने हाथों को उठाकर बोलिए, प्रभु मैं जानता हूँ, मैं जानती हूँ कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरी युक्ति में से जो तू मेरे जीवन में करता है कोई भी रुक नहीं सकती। छोटी सी प्रार्थना कीजिए, कमेंट्स में लिख दीजिए, मैं जानती हूँ कि मेरा यीशु सब कुछ कर सकता है, मैं जानता हूँ कि मेरा यीशु सब कुछ कर सकता है। उसी पे भरोसा रखिए, वो हर समय हमारे साथ खड़ा है, हर समय हमारे साथ खड़ा है। संत पौलुस, जब हम देखते हैं नए नियम में, अभी मैंने अय्यूब की बात की, जब हम संत पौलुस को देखते हैं, संत पौलुस कहते हैं फिलिप्पियों चार अध्याय उसके तेरह पद में कि जो मुझे सामर्थ्य देता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। कितना बड़ा विश्वास अय्यूब का, कितना बड़ा विश्वास पौलुस का, हमारा कितना बड़ा विश्वास है। हम कितना परमेश्वर को जानते हैं, हम कितना उसके नज़दीक रहते हैं, कितनी उसकी आज्ञाओं का पालन करते हैं, कितने उसके संपर्क में रहते हैं कि हम उसे जानें। देखिए, हम जितना जिससे मिलते हैं, जितना ज़्यादा जिससे हम मिलते हैं, हमारी उससे पहचान बढ़ती चली जाती है, तो हम उससे हमारी घनिष्ठता बढ़ती चली जाती है। तो प्रतिदिन परमेश्वर से मिलें, उससे हमारी घनिष्ठता बढ़ेगी, मित्रता बढ़ेगी, दोस्ती बढ़ेगी और वो हमदर्द बन के हमारे साथ खड़ा रहेगा। अय्यूब इस बात को जान गया था, पौलुस भी इस बात को जान गया था, और एक व्यक्ति और है जिसका नाम है दाऊद।
वो भी इस बात को जान गया था कि परमेश्वर के सिवाय और कोई भी मेरे जीवन में काम नहीं कर सकता। इसीलिए भजन संहिता तेईस लिखते समय उसने पहले पद में लिखा, यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे कुछ घटी ना होगी। हालेलुया, मुझे कुछ घटी नहीं होगी। यहोवा मेरा चरवाहा। अपने हाथों को उठाकर कहिए कि यहोवा मेरा भी चरवाहा है, मुझे भी कुछ घटी नहीं होगी। ये बड़ा विश्वास चाहिए हमें। ये विश्वास चाहता है परमेश्वर हमारे अंदर। अय्यूब की तरह जब वो कहता है कि मैं जानता हूँ कि तू सब कुछ कर सकता है, तेरी युक्तियों में से कोई रुक नहीं सकती। पौलुस की तरह जब वो कहता है कि मैं जो मुझे सामर्थ्य देता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। दाऊद की तरह जो कहता है कि यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे कुछ घटी ना होगी। इंग्लिश में पढ़ लीजिए, बहुत अच्छा लिखा है। Lord is my shepherd, I shall not want, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। इसका अर्थ ही है, अंग्रेजी में इसका अर्थ अलग निकलता है कि यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, क्योंकि सब कुछ करने वाला वही है। और भी सेलिब्रिटी हैं जो परमेश्वर के विषय में बड़ी बड़ी बातें करते हैं। हम अब्राहम के बारे में जानते हैं, सौ साल का व्यक्ति है और उसकी पत्नी जो है निन्यानवे साल की, औलाद नहीं है। तब परमेश्वर से बातचीत होती है अब्राहम की, और उत्पत्ति पंद्रह अध्याय में जब हम पढ़ते हैं उसके छः पद में, तब परमेश्वर के ऊपर उसने विश्वास किया। परमेश्वर ने कहा तू तारागण को गिनता है, तेरा वंश इतना ही होगा। उसने उस बात पर विश्वास किया, कोई आर्गुमेंट नहीं किया और उस बात पर विश्वास किया। और लिखा है कि ये बात परमेश्वर ने अब्राहम के प्रति उसका धर्म गिना गया। अठारह पद के जब हम तेरह और चौदह पद को पढ़ते हैं तो देखिए वहां पर क्या लिखा है। परमेश्वर की एंट्री होती है वहां पर अब्राहम के घर पर। लिखा, तब यहोवा ने अब्राहम से कहा, सारा ये कहकर क्यों हंसी कि क्या मेरे जो ऐसी बुढ़िया हो गई हूं सचमुच एक पुत्र उत्पन्न होगा। परमेश्वर अब्राहम से कह रहे ये क्यों हंस रही है, उसे नहीं पता कि मैं क्या नहीं कर सकता। फिर देखिए चौथे पद में परमेश्वर ने क्या कहा, क्या यहोवा के लिए कोई काम कठिन है? नियत समय में अर्थात वसंत ऋतु में मैं तेरे पास फिर आऊंगा और सारा के एक पुत्र होगा। और हम जानते हैं इसहाक हुआ। तो इतना बड़ा वायदा परमेश्वर करता है, मेरे मैं सब कुछ कर सकता हूँ, क्या मेरे लिए कोई काम कठिन है? नहीं, परमेश्वर के लिए कोई भी काम कठिन नहीं है, मनुष्य के लिए हो सकता है। हम जिनके ऊपर विश्वास करते हैं, जिन मनुष्य के ऊपर, उन उनके लिए कोई काम कठिन हो सकता है। संसारिक लोगों के लिए काम कठिन हो सकता है, जिनके पास भी हम जाते हैं, अपने जो जादू टोना टोटका वगैरह करने वालों के पास, हम मुल्ला मौलवी पंडितों के पास, पादरियों के पास जाते हैं, उनके लिए काम कठिन हो सकता है। राजा महाराजा, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, बिशप, रेवरेंड, पास्टर, डीकन, कोई भी हो, इनके लिए काम कठिन हो सकते हैं, लेकिन मेरे प्रभु के लिए कोई भी काम कठिन नहीं है। वो कहता है यहाँ पर कि क्या यहोवा के लिए कोई काम कठिन है?
और यही बात क्या हुआ, यीशु मसीह ने कही। लूका अठारह अध्याय में जब हम पढ़ते हैं और उसके सत्ताईस पद में यह लिखा है, उसने कहा जो मनुष्यों से नहीं हो सकता वो परमेश्वर से हो सकता है। अभी मैंने बहुत सारे मनुष्यों की पदवी गिनवाई आपको, कोई भी कुछ नहीं, नहीं कर सकता जो परमेश्वर कर सकता है। तो क्यों ना हम उसकी संगति में अपने आप को बना कर रखें जो सब कुछ कर सकता है, जो सब कुछ कर सकता है। तो क्यों ना हम उसी के साथ अपने संबंधों को सुधार कर रखें, क्यों ना हम उसी के साथ बने रहें, उसके साथ अपनी घनिष्ठता बढ़ाएं, उसके साथ अपने प्रेम को बढ़ाएं, उससे प्रेम करें, उससे लिपटे रहें और उसकी आज्ञाओं का पालन करते रहें। वो तो सब कुछ कर सकता है। हमारे जीवन की सारी समस्याओं को वही दूर करेगा, बीमारियों को वही दूर करेगा, तंगी हाली को वही दूर करेगा, हमारे घर की एक एक समस्या को वही दूर करेगा, बशर्ते कि हमारा विश्वास अय्यूब की तरह हो, पौलुस की तरह हो, दाऊद की तरह हो, अब्राहम की तरह हो। प्रभु यीशु मसीह ने भी यहाँ पर कहा कि जो मनुष्य से नहीं हो सकता वो परमेश्वर से हो सकता है। जब हम पढ़ते हैं यिर्मयाह नबी की पुस्तक, उसका बत्तीस अध्याय छब्बीस और सत्ताईस पद, तो देखिए वहां पर क्या लिखा है। लिखा है, तब यहोवा का यह वचन यिर्मयाह के पास पहुंचा, मैं तो सब प्राणियों का यहोवा हूं। और देखिए सत्ताईस पद में वो क्या कहता है, क्या मेरे लिए कोई काम कठिन है? कोई काम परमेश्वर के लिए कठिन नहीं है। मेरे लिए हो सकता है, आपके लिए हो सकता है, पास्टर के लिए, रेवरेंड के लिए, डीकन के लिए, बिशप के लिए, पोप के लिए भी हो सकता है, राष्ट्रपति के लिए, प्रधानमंत्री के लिए, मुख्यमंत्री के लिए, छोटे मंत्रियों के लिए, लोगों के लिए, दोस्तों के लिए, पड़ोसियों के लिए, घर वालों के लिए, सबके लिए काम कठिन हो सकते हैं कि भाई मुझसे नहीं हो पाएगा, किसी और को खोज लो। लेकिन परमेश्वर के लिए कोई भी काम कठिन नहीं है। तो क्यों ना हम उसकी संगति में बने रहें, क्यों ना हम उससे अपनी घनिष्ठता को बढ़ाएं, क्यों ना हम उससे मित्रता कर लें, उसको अपना हमदर्द बनाकर, अपना दोस्त बनाकर अपने दिल की बातें उससे कह डालें। यहाँ पर लिखा है क्या, तब यहोवा का यह वचन यिर्मयाह के पास पहुंचा, मैं तो सब प्राणियों का परमेश्वर हूं, क्या मेरे लिए कोई काम कठिन है? तो जो सब कुछ कर सकता है, जिसके लिए कोई भी काम करने करना कठिन नहीं है, तो क्यों ना हम उसी के संपर्क में रहें, क्यों ना हम उससे लिपटे रहें, क्यों ना हम रोज उससे बातचीत करें, रोज उसके लिखे हुए लव लेटर को पढ़ें, यानी कि बाइबल को पढ़ें। उसका लव लेटर है, परमेश्वर का लव लेटर है मनुष्यों के लिए बाइबल। उसके प्रेम को दर्शाता है कि वो कितना प्रेम हमको करता है जब हम यूहन्ना तीन सोलह पढ़ते हैं। तो क्यों ना हम उससे घनिष्ठता बढ़ाएं। वो हर समय हमारे साथ रहता है, वो हमें कभी भी प्रॉब्लम में नहीं पड़ने देगा, निकाल कर ऊंचे स्थान पर खड़ा कर देगा। Praise the Lord. आखिरी में एक वचन पढ़ के मैं समाप्त करूंगा। रोमियो आठ अध्याय और उसका इकतीस पद।
यहां पर इस प्रकार से लिखा है, सो हम इन बातों के विषय में क्या कहें, यदि परमेश्वर हमारी ओर है तो हमारा विरोधी कौन हो सकता है। Praise the Lord. परमेश्वर को अपनी ओर कर ले, उसे मना लें, उसे प्रसन्न रखें, उसे खुश रखें, उसकी आराधना करते रहें, उसके वचन को पढ़ते रहें, उससे निरंतर प्रार्थना करते रहें, उससे घनिष्ठता बढ़ा लें, उसको अपना हमदर्द, अपना दोस्त बनाकर अपने साथ रखें। परमेश्वर हमें किसी प्रॉब्लम में कभी भी नहीं पड़ने देगा, क्योंकि ये परमेश्वर की आदत है कि वो अपने बच्चों से जब प्रेम करता है तो उनकी प्रॉब्लम को अपने बच्चों से दूर रखता है। हमें अपने विश्वास को पक्का करना है, सॉलिड बनाना है। अय्यूब की तरह, संत पौलुस की तरह, दाऊद की तरह, इब्राहिम की तरह, और भी बहुत सारी सेलिब्रिटी हैं जिन्होंने, बाइबल की सेलिब्रिटी जिन्होंने परमेश्वर के ऊपर विश्वास रखा और बड़े बड़े काम होते हुए देखे। इब्रानियों ग्यारह अध्याय में हम सब पढ़ सकते हैं। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि आज आपने कुछ नया सीखा है तो ज़रूर कमेंट्स में लिख दीजिएगा और इस वचन को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इन बातों को जान सकें। True Pearls में आज का सवाल है कि यीशु कब हमारे लिए मरा, हम किस परिस्थिति में थे जब यीशु हमारे लिए मरा। जानते हैं तो कमेंट्स में लिख दीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए कि जिद है सच को फैलाने की। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ, एक नया वीडियो लेके। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए और परमेश्वर से घनिष्ठता बढ़ा लीजिए। Praise the Lord.